तो हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? तो भाई तुम लोग इतना हर वीडियो पे कमेंट करते हो कि Control चाहिए सिक्स फिंगर का, Control कैसे मैनेज करते हो, कैसे मोबाइल होल्ड करते हो। तो चलो इस वीडियो में सब बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि मैं मोबाइल होल्ड कैसे करता हूँ। इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस मैं दो फिंगर मोबाइल के पीछे रखता हूँ और मोबाइल पाम से होल्ड कर लेता हूँ। हाँ, और बहुत लोग बोल रहे थे कि भाई iPhone 13 तो बहुत छोटा है, इसमें कैसे मैनेज करते हो। इससे पहले मेरे पास सैमसंग का A51 था, उसका डिस्प्ले साइज इससे बहुत ज़्यादा बड़ा है। उसे जब न्यू न्यू शिफ्ट हुआ था तो लगता था भाई सिक्स फिंगर इस पर कैसे मैनेज करूँगा, पूरा स्क्रीन कवर हो जाएगा। Within two to three days of practice मैं यूज टू हो गया था। अब मुझे यही परफेक्ट लगता है। अब मैं वापस किसी बड़े डिवाइस में शिफ्ट करूँ तो उस टाइम वो अजीब लगने लगेगा। तुम लोग मेरा Control देखना चाह रहे थे एंड Control कोड मांग रहे थे, तो चलो वो भी देता हूँ। मैं पूरा ट्रांसपेरेंट लेआउट पे खेलता हूँ, लेकिन तुम लोग को दिखाने के लिए मैं एक स्पेशल लेआउट बनाया हूँ। तो ये है मेरा Control. अब दिखाता हूँ इसका एडवांटेजेस। आप कुछ इस तरह का क्राउच एंड फायर कर पाओगे 6 Fingerclaw पे। ये तो हुई क्राउच एंड फायर की बात। कुछ लोग होते हैं जो टीडीएम में क्राउच स्पैम कर देते हैं, इसमें वो भी अच्छे से हो जाएगा। और फिर होते हैं कुछ लोग जो कि एक फाइट में दो बार क्राउच करते हैं, वो भी देखो एकदम मस्त एक नंबर होगा। ये वाला पर्सनली मैं यूज़ करता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है क्लोज रेंज में। इस Control पर आप इजी ड्रॉप शॉट भी मार सकते हो, बहुत लोगों को ड्रॉप शॉट मारने में दिक्कत आता है। इस Control में हर एक बटन के लिए हर एक फिंगर डेडिकेटेड है। अगर आप कुछ कॉम्प्लेक्स मूवमेंट करना चाहते हो वो भी ईजी कर सकते हो। Jump, fire, crouch, prone, peek, जो करना चाहो सब अगर एक साथ भी करना चाहो तो एक साथ भी कर सकते हो इस Control में। लेफ्ट इंडेक्स के पास रिलोड है, जब चाहो एकदम क्विक रिलोड भी मार सकते हो। अगर तुमको बैग एंड मैप दोनों एकदम इजी, एकदम फास्ट, तुरंत एकदम open and close, open close अगर करना हो तो वो भी तुम एकदम कर सकते हो इसमें। इस क्लो Control में तुम कुछ भी करो, किसी भी चीज़ में जरा सा भी डिले नहीं आएगा। तुम कॉम्प्लेक्स चीज़ कर सकते हो एकदम विद इन अ सेकंड। बहुत बंदे होते हैं जो कि जंप एंड फायर का ट्राई करते हैं, लेकिन क्लाइंब हो जाता है और सामने वाला बंदा उनको मार देता है। इस क्लो Control के साथ कोई दिक्कत नहीं है। बहुत लोग होते हैं जो कि एफपीपी में जंप फाइट लेना या वन we one लेना प्रीफर करते हैं, उन लोगों के लिए भी ये एकदम फ्लेक्सिबल Control है। तुम जब चाहो एफपीपी या टीपीपी स्विच कर सकते हो। ठीक इस तरह टीपीपी एफपीपी स्विच भी हो गया। अब चलो पीक पे आ जाते हैं। बहुत लोग पीक करके बैठना पसंद करते हैं जिनसे उनका हेड एक्सपोज ना हो, वो भी इजी हो जाएगा। एंड अगर राइट पीक करके उसको लेफ्ट पीक में जाना है या लेफ्ट पीक करके हो उसको राइट पीक में जाना है तो वो भी एकदम सीमलेस, इजी एंड फास्ट चले जाओगे। अब बात करते हैं आई बटन की, वो भी तुम इजी यूज कर सकते हो ग्रेनेड करने या पैराशूटिंग करने में। या अगर तुम किसी को मारे हो एंड तुरंत इमोट करना है तो वो भी तुम एकदम फास्ट कर सकते हो। अगर तुमको मैसेज भेजना है तो मैसेज भेजने में भी कोई डिले नहीं आएगा। रिपोर्ट करना है तो वो भी एकदम तुम क्विक एंड फास्ट कर सकते हो। रिपोर्ट बटन छोड़ो, अगर तुमको माइक ऑन ऑफ करना है या तुमको स्पीकर ऑन ऑफ करना है या सेटिंग ओपन करना है एकदम तुम वो भी एकदम क्विक कर सकते हो। जैसे तुम्हारे ऊपर पुश आ रहा है और तुम्हारे चार नंबर के माइक से एकदम बर्तन गिरने का आवाज आ रहा है तो तुरंत तुम जाके म्यूट कर सकते हो। या चार नंबर चोक कर दिया तो तुरंत तुम माइक ऑन करके उसको चार बात सुना सकते हो। किसी भी चीज में कोई डिले नहीं आएगा इस Control में।
बस एक ही चीज़ हो सकता है कि तुम बोलो मेरे बस का बात नहीं है, मेरा फिंगर बड़ा है, मेरा हाथ बड़ा है, मेरा मोबाइल छोटा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा और बहाना दे सकते हो। ये रहा Control कोड। अगर तुमको सच में फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए या इंप्रूवमेंट चाहिए या फास्ट खेलना चाहते हो तो ये ट्राई करो, नहीं तो बहाना तो दस दे दोगे। अब यहाँ पर से एक वीडियो का सेकंड पार्ट स्टार्ट हो रहा है। बहुत लोग बोलते हैं मेरा टू फिंगर है, थ्री फिंगर है, फोर फिंगर है, फाइव फिंगर है, मुझसे Sensitivity Control नहीं होता, स्प्रे Control नहीं होता, उन लोगों के लिए ये वीडियो है। तो देखो ये 6 Finger Claw में रिकॉइल Control हो रहा है। अब 4 Finger Claw पे भी रिकॉइल Control देख लो, एकदम हेडी हेड जा रहा है। अगर क्वालिटी अच्छा नहीं आ रहा हो तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बोलोगे तो मैं करके दिखा दूंगा। अब थम्स पे भी देख लो रिकॉइल Control कैसा है, बस हेडी हेड जा रहा है। वीडियो के इस पार्ट से मैं बस यही समझाना चाह रहा हूँ कि तुम कैसा भी कोई भी Control पे खेलते हो, अगर तुमको खेलने आता है तो तुम सब पे अच्छा खेल लोगे। ज़रूरी नहीं है कि फोर फिंगर, फाइव फिंगर या 6 फिंगर ही खेलो। और अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।